Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सलाम, नमस्ते, राधे राधे। आज इस tarot कार्ड के थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे कि आपके रिलेशनशिप में क्या बदलाव आएगा, क्या ट्रांसफॉर्मेशन आएगा, क्या चेंज आएगा। हम नए एक नए महीने में एंटर करने जा रहे हैं, नए महीने की शुरुआत हो रही है, तो जानने की कोशिश करेंगे कि आपकी ज़िंदगी में, आपकी लव लाइफ में क्या बदलाव आ रहा है, आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, current feelings क्या है। आज इस tarot कार्ड के थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे। जनरल रीडिंग है, सभी राशि वालों के लिए रीडिंग है, तो प्लीज पॉजिटिव रहना है, अपने पार्टनर को याद करना है और जो भी मैच होता है, जो भी रेजोनेट होता है वही लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए, किसी और की एनर्जी हो सकती है। आ, साथ ही साथ आपकी पर्सन मेल हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं। आप अपनी बॉयफ्रेंड के लिए, गर्लफ्रेंड के लिए, हस्बैंड या वाइफ के लिए देख सकते हैं। सबके लिए रीडिंग है। और अगर आप डिटेल में अपने बारे में जानना चाहते हैं तो फिर आपको पर्सनल रीडिंग बुक करना चाहिए, जिसके लिए मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है, जहां पर आप आ, मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको मैसेज करना है। कार्ड शफल करते वक्त प्लीज़ अपने पार्टनर का नाम लीजिए, उनका चेहरा याद कीजिए ताकि उनकी एनर्जी यहाँ पर कनेक्ट हो सके। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूवर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन, उनके पार्टनर की current thoughts, current feelings, current emotions क्या है। एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं मेरे व्यूवर्स के पार्टनर की current emotions and feelings. Six of swords, यानी कि ये पर्सन आपकी तरफ आते हुए मुझे नजर आता है। ये पर्सन अगर आपको छोड़कर चले गए थे तो, या फिर अगर इस पर्सन को जैसे कि सभी साइड से ब्लॉकेजेस नजर आते हैं, उनको लगता है कि इस रिश्ते में कुछ भी नहीं कर पाएंगे वो, तो वो आपको लेकर कहीं जाते हुए मुझे नजर आता है। ट्रैवलिंग की एनर्जी यहाँ पर है। आ, साथ ही साथ एक नया वक्त आपके जिंदगी में शुरू होते हुए नजर आता है। हो सकता है कि अभी तक जो था वो बुरा वक्त था और अभी ढेर सारी खुशियां आपकी जिंदगी में आती हुई मुझे नजर आते हैं। आ, ये पर्सन कुछ ना कुछ डिसीजन लेने वाले हैं। सबसे पहला कार्ड सिक्स ऑफ सोर्ड्स आया है। हंड्रेड परसेंट ये पार्टनर जो आपके हैं कुछ ना कुछ डिसीजन अपनी मन के मुताबिक लेने वाले हैं। आप देख सकते हैं एम्परर का कार्ड आया हुआ है। एम्परर का कार्ड यही कहता है कि पर्सन दिल से चाहते हैं आपके साथ रिश्ता निभाना। अभी तक हो सकता है कि ये पर्सन ने आ, कुछ भी सही डिसीजन नहीं लिया था या फिर स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट, स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन आपको नहीं दिया, तो अब ये दे सकते हैं। एरीज राशि यहाँ पर है, चार नंबर छह नंबर कार्ड है, तो कहीं ना कहीं कुछ बदलाव आते हुए मुझे नजर आता है ये कार्ड्स के थ्रू। पर्सन अभी तक जो भी नहीं कर रहे थे, जो आप चाहते थे, जो आपकी एक्सपेक्टेशंस थी कि पार्टनर ऐसा कदम उठाए या ये करे वो करे, वो अभी करने वाले हैं आपके मुताबिक, ऐसा मुझे लगता है।
तो एक अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में आते हुए मुझे नजर आता है। टू ऑफ सोर्ड्स, अभी तक कंफ्यूजन में थे ये पर्सन, तो कंफ्यूजन दूर होते हुए नजर आता है। अगर कुछ डिसीजन नहीं ले पा रहे थे या अपने दिल की नहीं सुन पा रहे थे, आपकी फेवर में कुछ नहीं हो रहा था, तो अभी होगा। नेक्स्ट यहाँ पर डेथ का कार्ड, बुरा वक्त खत्म होकर एक अच्छा वक्त शुरू हो रहा है आपकी जिंदगी में और इंतजार बहुत हो चुका है। आप इंतजार कर करके थक गए, आपको आपने उम्मीद ही छोड़ी है, ऐसा मुझे लगता है ये कार्ड्स को देखकर कि ये पर्सन लौट कर आएंगे या इस पर्सन के साथ रिश्ता आपका आगे बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, ये शक था आपको। तो यही मुझे ये कार्ड्स के थ्रू भी दिखाई देता है कि कहीं ना कहीं बहुत कोशिश की है आपने इस रिश्ते को बचाने के लिए, लेकिन कुछ चीज़ें आपके हाथ में नहीं थी, आपके पर्सन के हाथ में थी, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। तो कहीं ना कहीं मुझे यही लगता है कि इंतज़ार ख़त्म होगा, क्योंकि ये पर्सन पूरी तरीके से टूट चुके हैं और जो बुरा वक्त इनकी वजह से आपको फेस करना पड़ा है, ये पार्टनर की वजह से आपकी ज़िंदगी में तकलीफ आई है, आपका जो ओवर थिंकिंग का इशू है या टेंशन, ये ख़त्म ही नहीं हो रहा था। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होती जा रही थी। जब जब से आपने इस रिश्ते में आप आए हो या इस पर्सन के साथ आपका रिलेशनशिप रहा है, सिर्फ और सिर्फ तकलीफ हुई है। क्यों तकलीफ हुई है? इसी वजह से कि आप उनके नहीं हो सकते, वो आपके नहीं हो सकते। इस रिश्ते में कुछ ना कुछ परेशानियां मुझे दिखाई देती है। हो सकता है ना कि ऐसे रिश्ते में आप हैं जहां पर आपको पता है कि शादी नहीं हो सकती, या ऐसे रिश्ते में आप हैं जहां पर आपको पता है कि ये पर्सन आपके हमेशा हमेशा के लिए नहीं हो सकते, कहीं ना कहीं शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप रहेगा। तो इस चीज़ में आपको नहीं जाना था। अगर जाना है आपको तो आपको लॉन्ग टर्म में जाना था। शॉर्ट टर्म में कोई भी रिश्ता नहीं रखना चाहता है। एक दो महीने का रिश्ता क्या होता है, वो तो फिर टाइम पास ही हो गया। तो वो आप नहीं चाहते। आप चाहते हैं एक सीरियस कमिटमेंट, आप चाहते हैं आगे तक जिंदगी का सफर इस पर्सन के साथ। लेकिन ये पर्सन कहीं ना कहीं बीच में अटके हुए नजर आते हैं या फिर अपनी मनमानी करते रहे। ये पर्सन आपकी बात नहीं मानी है, तो आपकी समझ में नहीं आया था। यहाँ पर मुझे लगता है कि आपको मूव ऑन करना चाहिए या इसी पर्सन का वेट करना चाहिए, ये भी आपको समझ में नहीं आ रहा था। डेथ का कार्ड लेकिन यही कहता है कि बुरा वक्त खत्म होकर एक अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में आते हुए मुझे नजर आता है, यानी कि न्यू बिगिनिंग यहाँ पर मुझे दिखाई देती है। जो भी तकलीफें आपने झेली है, हो सकता है उसका टाइम खत्म हो चुका है और एक अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में शुरू हो रहा है। साथ ही साथ जो सपना आपने देखा है वो भी पूरा होते हुए मुझे नजर आता है। पेज ऑफ कप्स, ये पर्सन के दिल में आपके लिए फीलिंग्स बहुत है, लव वाली फीलिंग्स हैं। पर्सन आपको जैसे कि कमिटमेंट अगर ये पर्सन ने दिया है और पूरा नहीं कर सका तो ये पर्सन वो कमिटमेंट पूरा करना चाहते हैं या पूरा करना चाहती है, मेल फीमेल दोनों हो सकते हैं। ये पर्सन मुझे ऐसा लगता है ना कि जैसे मैच्योर नहीं है ज़्यादा, मैच्योरिटी के साथ या फिर सही फैसला किस वक्त लेना है, ये थोड़ी चीज़ें कंफ्यूजिंग इस पर्सन के लिए रही होंगी। या फिर ये पर्सन आप में इन्वॉल्व तो है, यानी कि आपसे लगाव है इस पर्सन को, आपसे प्यार है, बहुत सारी चीज़ें इस पर्सन के दिल में आप देख सकते हैं कि प्यार है, इमोशंस है आपके लिए, लेकिन कह नहीं पाते या जता नहीं पाते, साबित नहीं कर पाते, तो आपको लगता है कि आ, शायद ये आपको धोखा देते हैं। इनका बिहेवियर कुछ अलग है, हटके है थोड़ा सा, जिसमें ये थोड़ा सा अपनी तरफ से प्यार या एफर्ट्स या मेहनत नहीं दिखाते हैं इस रिश्ते में। या जब भी आपको ज़रूरत होती है ये पर्सन आपके आसपास नहीं रहते, या फिर उस वक्त ये कुछ ना कुछ बहाना बनाकर थोड़े से दूर रहते हैं, तो फिर आपको ये लगता है ना कि जब ज़रूरत के टाइम पर अगर ये पर्सन आपके कहने पर या आपका बिल्कुल नहीं सुनते, तो ये आगे फ्यूचर में आपके साथ एज ए लाइफ पार्टनर कैसे रहेंगे, ये शक आपका हो सकता है। तो ये भी मुझे यहाँ पर नजर आता है कि कुछ सिचुएशंस है जो कि आपको सॉर्ट आउट करने। हाई प्रिस्ट्रेस जो कि एक पॉजिटिव कार्ड है और ये कहता है कि पर्सन अभी तक कंफ्यूज रहे हैं, लेकिन आपने विश्वास रखा है universe के ऊपर। आपको लगता था कि ये आपकी सोलमेट कनेक्शन है, ये आपके डिवाइन कनेक्शन है, इनके बिना आप जीने के बारे में नहीं सोच सकते, या फिर आप जी तो सकते हैं लेकिन ये ही आपकी खुशी है, ये पार्टनर ही आपकी खुशी है, ऐसा मुझे लगता है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन अभी आपके बारे में आ, सोचने लगे हैं, आपके बारे में सीरियस होते हुए मुझे नजर आते हैं, जो कि उनको पहला होना था। बहुत वक्त बीत चुका है ऐसा मुझे लगता है, दोनों एक दूसरे के साथ हैं, रिश्ते में हैं, और बीच में ऐसा वक्त भी आया होगा जहां पर no contact भी रहा होगा, ब्लॉक अनब्लॉक सिचुएशन रही होगी, फिर भी प्यार दोनों तरफ से कम नहीं हुआ है। फिर से वही कार्ड्स मुझे दिखाई देते हैं जहां पर एम्परर भी है और हाई प्रिस्ट्रेस भी है, जहां पर आपने आप इस पर्सन को मैनिफेस्ट करते रहे। सेवन ऑफ वॉन्ड्स, यानी कि पर्सन मेहनत करना चाहते हैं, आपके दिल में जगह बनाना चाहते हैं। अब ये किसी भी हद तक जा सकते हैं आपको पाने के लिए, ये आपको हासिल करना चाहते हैं। इनका जो एम्बिशन कह सकते हैं आप, या इनका जो विचार है, या इनकी जो सोच है आपसे रिलेटेड बहुत ही स्ट्रांगली मुझे दिखाई देते हैं कि किसी भी हाल में आपको हासिल करना है। ये मेहनत करते हुए मुझे नजर आते हैं। स्ट्रगल्स हैं इनकी जिंदगी में या इस रिश्ते में बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स हैं, वो एक एक पार करके वो पर्सन आपकी तरफ आते हुए मुझे नजर आते हैं। हो सकता है लॉन्ग डिस्टेंस है या किसी भी वजह से इस पर्सन को आपसे दूर जाना पड़ा है, तो ये कहीं ना कहीं दूरी उनको सहन नहीं होती है। ये पर्सन अभी ऐसे ही सोच विचार करते हुए मुझे नजर आते हैं कि उनको अभी क्या एक्शन लेना चाहिए, अभी उनको क्या करना चाहिए, उसके बारे में सोच विचार कर रहे हैं। ये पर्सन आपको भूले नहीं है, इनके दिल में आपके लिए प्यार मोहब्बत मुझे दिखाई देता है और कहीं ना कहीं आपका इंतजार है। जैसे कि आप तड़प रहे हैं उनके लिए, वो भी अभी इस वक्त आज के दिन आपके लिए तड़पते हुए मुझे नजर आते हैं।
ये पर्सन आपके साथ शादी करना चाहते हैं, फैमिली स्टार्ट करना चाहते हैं, भले इस रिश्ते के खिलाफ कोई भी हो, आपने जो सपना देखा है वो पार्टनर आपकी पूरा करना चाहते हैं। भले ये पर्सन आपको छोड़कर गए थे, लेकिन वो जो सपना आपका है या आपकी बातें हैं वो इस पर्सन को अच्छी तरीके से याद है। हो सकता है कि बीच में इन्होंने आपका साथ छोड़ा, आप अकेले रह गए, लेकिन अभी ये पर्सन वापस आना चाहते हैं आपकी ज़िंदगी में, आपके दिल में जगह बनाना चाहते हैं और जो सपना आप दोनों ने मिलकर देखा था उसे पूरा करना चाहते हैं। टेन ऑफ कप्स आप देख सकते हैं, ब्यूटीफुल कार्ड है, ब्यूटीफुल फैमिली यहाँ पर मुझे दिखाई देते हैं। शादी हो सकती है, कमिटमेंट आपको मिल सकता है, रिश्ता जुड़ सकता है। अगर ब्रेकअप है तो फिर से रिश्ता, रीयूनियन की वाइब्स यहाँ पर है जो कि स्ट्रांगली मुझे अक्टूबर महीने में दिखाई देती है, या फिर आज से दस दिन के बाद भी हो सकता है। बहुत ही अच्छी एनर्जी यहाँ पर आ रही है जो कि ये कहता है कि एक बुरा वक्त खत्म होकर एक अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में शुरू होते हुए मुझे नजर आता है। पेज ऑफ वॉन्ड्स है, पेज ऑफ कप्स भी आया था, पेज ऑफ वॉन्ड्स भी है। तो यही है कि ये पर्सन थोड़े से नादानी में आकर या फिर अपनी बातों में आकर गलत डिसीजन लिया है, गलत सोचा है कुछ ना कुछ और गलत फैसला भी लिया है। आपने इनको समझाने की कोशिश की होगी और ये पर्सन नहीं माने हैं तो कहीं ना कहीं ऐसा मुझे लगता है कि बचपना हरकतें थोड़ी सी हैं, लेकिन फायर साइन होने के कारण ये अभी अपनी फ्यूचर को लेकर आपके साथ ये सोच रहे हैं और उसके बारे में सीरियस होते हुए मुझे नजर आता है। अभी तक ये पर्सन ने अगर उतना बहुत ज़्यादा लाइटली लिया इस रिश्ते को, उनको नहीं पता था कि उनकी कुछ हरकतों की वजह से ये रिश्ता टूट भी सकता है, ये नहीं सोचा था शायद, तो अभी सोचते हुए मुझे नजर आते हैं। पेज ऑफ वॉन्ड्स ये भी कहते हैं कि ये पर्सन की उम्र जैसे कि बाईस साल से लेकर अट्ठाईस साल के बीच में हो सकती है, आपकी भी हो सकती है। नवंबर महीने में बॉर्न हो सकते हैं आप या आपके पार्टनर, क्योंकि ग्यारह ग्यारह नंबर के दो कार्ड्स लगातार आए हुए हैं। तो यहाँ पर नवंबर महीने की एनर्जी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग मुझे दिखाई देती है। ये पर्सन अभी भी अपनी फीलिंग्स अगर एक्सप्रेस नहीं कर सके, आपको नहीं बता सके, आपने उनको हज़ार बार आई लव यू कहा होगा लेकिन पर्सन ने रिवर्ट बैक नहीं किया है, तो ये अभी एक्सप्रेस करना चाहते हैं क्योंकि आपसे दूर जाने के बाद आपके प्यार का एहसास होने लगा है इस पर्सन को और ये अभी नहीं रुक सकते। ये पर्सन का डिसीजन हो चुका है कि उनको आपकी तरफ आना है, आपके साथ रीयूनियन करना है, आपके साथ रिश्ता जैसा पहला था वैसा ही उनको आगे फ्यूचर तक लेकर जाना है। एक सीरियस कमिटमेंट की तरफ जाते हुए पर्सन मुझे दिखाई देते हैं। ये दोनों कार्ड्स मुझे यही कहते हैं, सेवन ऑफ वॉन्ड्स और पेज ऑफ वॉन्ड्स, कि पर्सन धीरे धीरे आपके प्यार को समझने लगे हैं और आपकी तरफ आने की कोशिश भी करते हैं और आपका मैनिफेस्टेशन भी काम कर रहा है। आपको भरोसा था कि आज नहीं तो कल ये पर्सन आपके प्यार को समझेंगे, क्योंकि आपके जैसे पागलों जैसा प्यार इनको इस दुनिया में कोई नहीं कर सकता, ये भी आपको पता था। तो ऐसा विश्वास होना चाहिए।
बहुत से लोगों को अपने प्यार के ऊपर ही विश्वास नहीं होता है, तो फिर लोग कैसे विश्वास करेंगे आपके ऊपर। तो ये आपका विश्वास, हाई प्रिस्टेस एक पावरफुल एनर्जी है कि आप universe के ऊपर विश्वास रखते हैं, अपने प्यार के ऊपर विश्वास रखते हैं। आपको पता है कि ये पर्सन आपको चाहते हैं, आपसे प्यार करते हैं, आपको छोड़कर नहीं जाएंगे। ये जो पॉजिटिव थॉट्स हैं वो कहीं ना कहीं इस पर्सन को मजबूर कर रहे हैं आपके बारे में सोचने पर और आपकी तरफ आने पर। और आपका जो सपना है इस पर्सन के साथ शादी का, ये भी मुझे होते हुए नजर आता है। अगर शादी खिला-, शादी के खिलाफ इस पर्सन की फैमिली या आपकी फैमिली थी तो भी मुझे यहाँ पर लगता है कि वो निकल जाएगी third party और आप दोनों कहीं ना कहीं एक होते हुए मुझे नजर आते हैं। कार्ड शफल करते वक्त प्लीज अपने पार्टनर का नाम लेना बहुत ही ज़रूरी है। कुछ ही टाइम में हम राशियां देखेंगे और कुछ लकी नंबर्स भी आ, आपके लिए जो है वो भी देख लेंगे। स्ट्रेंथ यानी कि कॉन्फिडेंस का कार्ड है। ये पर्सन अभी तक अगर किसी के डर से या किसी के बहकावे में आकर आपको थोड़े से इग्नोर कर रहे थे या आपको एक स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट नहीं दे रहे थे, शादी तक ये बात नहीं पहुंच रही थी, भले रिश्ता हो सकता है या एक सीक्रेट रिलेशनशिप हो सकता है, मतलब दुनिया को पता नहीं है, दुनिया से छुप छुप कर आप किसी में किसी रिश्ते में रहे हैं। तो यहाँ पर भी मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन सबके सामने आपको एक्सेप्ट करना चाहते हैं, ये जो कि आप चाहते थे। आप यही चाहते थे कि हम अगर वो मुझसे प्यार करता है, मेरा पार्टनर मुझसे प्यार करती है या करता है, तो मुझे सबके सामने एक्सेप्ट करे। तो यही होने वाला है, इनमें वो कॉन्फिडेंस आ चुका है जो कि सबके सामने आपको एक्सेप्ट कर सकते हैं या आप दोनों के रिश्ते के बारे में अपने फैमिली से बात कर सकते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, एक कदम आगे जाएंगे अभी पर्सन कहीं ना कहीं सिर्फ और सिर्फ आपके प्यार के खातिर, या वो अपना प्यार हासिल करना चाहते हैं, आपको हासिल करना चाहते हैं, आपके साथ फ्यूचर को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस होते हुए मुझे नजर आते हैं। ये कुछ आठ दिन में हो सकता है बदलाव, आठ घंटे में भी हो सकता है। टावर मोमेंट यहाँ पर है, टावर मोमेंट यहाँ पर है। उसके बाद आया फाइव ऑफ सोर्ड्स, यानी कि यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है ना कि ये पर्सन किसी से लड़ाई करके, किसी के साथ ब्रेकअप करके आपके पास आते हुए मुझे नजर आते हैं। हो सकता है कि third party सिचुएशन है, ये इनकी एक्स हो सकती है, इनकी वाइफ, इनके हस्बैंड हो सकते हैं, जो पर्सन से आप प्यार करते हैं। तो उन टावर मोमेंट यही कहता है कि किसी का ब्रेकअप होकर किसी का रिश्ता जुड़ेगा, क्योंकि फाइव ऑफ सोर्ड्स भी है तो झगड़े भी यहाँ पर मुझे दिखाई देते हैं। किसी रिश्ते को ख़त्म करके एक नया रिश्ता शुरू होते हुए मुझे नजर आता है। हो सकता है कि पर्सन मैरिड है, एक कार्मिक या टॉक्सिक रिलेशनशिप में हो सकते हैं, ऐसे रिश्ते में हो सकते हैं जहाँ पर वो खुश नहीं है और उनको लगा कि आप उनकी खुशी आपके साथ जुड़ी हुई है, तो उस रिश्ते को ख़त्म करके ये पर्सन आपके बारे में बात कर सकते हैं। या ये पर्सन हो सकता है कि पहले पास्ट में ऐसे रिश्ते में फंसे हुए थे जहाँ पर उनको डिवोर्स लेना पड़ा, लेकिन अभी आपके साथ वो हैप्पी फील करते हैं, तो अपने फैमिली को बता सकते हैं कि मुझे अपनी ज़िंदगी में दूसरी शुरुआत करनी है, फिर से शुरुआत करनी है, वो भी आपके साथ। तो आपके बारे में बात करते हुए मुझे नज़र आते हैं। अगर फैमिली एक्सेप्ट नहीं करती है तो यहाँ पर फैमिली को, फैमिली के अगेंस्ट जाकर ये पर्सन आपको एक्सेप्ट कर सकते हैं। यहाँ पर फैमिली भी मुझे बार बार यहाँ पर दिखाई देते हैं फैमिली की एनर्जी की फैमिली रोकने की कोशिश कर रहे हैं इस पर्सन को। हो सकता है कि आप एक डिवोर्सी हो या फिर आपके पार्टनर एक डिवोर्सी है और किसी को पसंद नहीं है कि डिवोर्सी से शादी क्यों, तुमको तो अच्छे मिल सकते हैं या अच्छा लाइफ पार्टनर भगवान ने तुम्हारे नसीब में लिखा होगा, ऐसा आपका फैमिली का कहना हो सकता है या आपके पार्टनर का फैमिली का कि डिवोर्स से शादी क्यों कर रहे हो। लेकिन आपको पता है, आपके पार्टनर को पता है कि आप दोनों का रिश्ता दिल का रिश्ता है और एक दूसरे के बिना आप खुश नहीं रह सकते। डिवोर्स ही आपके नसीब में डिवोर्स लिखा था या आपके पार्टनर के नसीब में डिवोर्स लिखा था तो उसे तो कोई बदल नहीं सकता। लेकिन फिर से आप नए जैसे कि नए ज़रिए से फिर से आप अपनी ज़िंदगी की शुरुआत तो ज़रूर कर सकते हैं, वो आपके हाथ में है कि सही वक्त पर सही डिसीजन लेना और ज़िंदगी में आगे बढ़ना जो कि आप चाहते हैं। और कुछ कार्ड्स लेंगे और देखेंगे उसके बाद हम कि लव मैसेजेस में क्या है, current feelings में पर्सन आपको क्या कहना चाहते हैं। यहाँ पर टेन ऑफ वॉन्ड्स यानी कि पर्सन को अभी ये जो दूरियां है ना सहन नहीं हो रही है, मतलब बहुत टाइम हो गया दूरियां है, बहुत टाइम है हो गया, सेपरेशन है, आप भी उनके लिए तड़पते हैं, वो भी आपके लिए तड़पते हैं, तो सब कुछ सहन, सब कुछ ये सहन करना अभी बहुत हद से ज़्यादा हो गया है। तो ये अभी सब कुछ ख़त्म करना चाहते हैं, सॉर्ट आउट करना चाहते हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी डिफ़िकल्टीज हैं या इस रिश्ते में जो भी मुश्किलें हैं उससे ख़त्म करके एक आपकी तरफ आते हुए मुझे नज़र आते हैं। टेन ऑफ वॉन्ड्स यानी कि एंड है, बर्डन बहुत हो चुका है पर्सन के ऊपर या फिर बहुत ज़्यादा प्रेशर है कि कहीं ना कहीं वो आपको भी खोना नहीं चाहते या, या फिर वो ऐसा सिचुएशन में फंसे होंगे जहाँ पर उनको कुछ ना कुछ अभी स्टेप लेना होगा ताकि ये रिश्ता फिर से जुड़े। सही करना है वो आपके पार्टनर के हाथ में है, ऐसा मुझे लगता है इस रिश्ते में ज़्यादा करके। तो ये पार्टनर सब कुछ ठीक करना चाहते हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, आपका प्यार पाने के लिए, इस रिश्ते को बचाने के लिए। नाइट ऑफ कप्स जो कि बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है, आप देख सकते हैं बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है नाइट ऑफ कप्स, यानी पर्सन रोमांटिक है, आपकी तरफ आते हुए मुझे नजर आते हैं। इनके दिल में आपके लिए मोहब्बत है, प्यार है, इमोशंस है, ये कभी भुला नहीं पाए, भले ही आपसे दूर गए थे फिर भी ये पर्सन आपको नहीं भुला सके। आ, इनका प्यार कभी ख़त्म नहीं हुआ, या फिर ये आ, ऐसा मुझे लगता है कि एक, एक भी दिन ऐसा नहीं गया होगा no contact सिचुएशन में कि ये आ, पर्सन ने आपको याद ना किया हो। तो ये आपका प्यार है, आपका प्यार कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही प्योर है, उसमें कोई मतलब नहीं है और यही ये पर्सन के समझ में आया है और ये आपकी तरफ बढ़ते हुए मुझे नजर आते हैं कि आपके बिना नहीं रहना है, अगर रिश्ता होगा तो आपके साथ। ऐसे उनकी सोच अभी मुझे दिखाई देती है कि आपको खोना नहीं है, भले आप एक डिवोर्सी हो, भले आप एक मैरिड पर्सन हो, तो भी ये पर्सन को आप में ऐसी कुछ ना कुछ अट्रैक्टिव बात है, आप आपका ऑरा हो सकता है या आपकी बातें या आप कैसे बिहेव करते हैं उस पर्सन के साथ, उनको कितना हैप्पी रखते हैं, ये सारी चीज़ें अगर देखी जाए ना तो मुझे लगता है कि ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा आपको लेकर सीरियस होते हुए मुझे नजर आते हैं। Bottom of the deck king of cups, जो कि बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है और यही कहता है कि ये पर्सन आपको भुला नहीं सकते। ये पर्सन आपको लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस है, इमोशनल बैलेंस है, मतलब सोच समझ कर ये पर्सन ने फैसला लिया है आपके साथ आगे बढ़ने का। ये इमोशनली अटैच भी है आपसे, कहीं ना कहीं वो फील कर पाते हैं आपके प्यार को। और मुझे ये भी लगता है कि ये पर्सन का दिल आपके लिए धड़कता है स्ट्रॉन्ग, मतलब अगर नेगेटिव एनर्जी में थे ये पर्सन तो स्ट्रांगली पॉजिटिव एनर्जी इस पर्सन की मुझे दिखाई देती है। या फिर ये पर्सन ने बहकावे में आकर या नेगेटिव थॉट्स की वजह से आपसे रिश्ता तोड़ा था तो फिर से जोड़ना चाहते हैं, किसी की बातों में आकर आपसे रिश्ता तोड़ा था तो फिर से वो जोड़ना चाहते हैं, चाहे वजह कुछ भी हो, ये पर्सन आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं और ये होकर ही रहेगा, क्योंकि इनकी इमोशंस हैं, इनकी फीलिंग्स हैं आपके लिए जो कि ख़त्म नहीं हो सकता है। दिल का रिश्ता है, सोलमेट कनेक्शन, डिवाइन कनेक्शन आसानी से ख़त्म नहीं हो सकता। ये पर्सन ने आपको अगर ऑन ऑफ सिचुएशन बहुत ज़्यादा दिया है, लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है, सोशल मीडिया के थ्रू आप मिले होंगे, या फिर हो सकता है कि आप जहाँ पर जॉब करते थे वहाँ पर पहचान हुई है, लेकिन ये पर्सन आपको पाना चाहते हैं। भले आप दोनों मैरिड हैं तो भी आपके साथ रिश्ता ये पर्सन रखना चाहते हैं, आप डिवोर्सी हैं तो आपके साथ शादी करना चाहते हैं, चाहे किसी भी टाइप का रिश्ता हो, ये पर्सन आपके हम सफ़र बनना चाहते हैं एज अ लाइफ पार्टनर, ये आपको पर्सन देखते हैं। तो लकी नंबर्स की बात करते हैं जल्दी से। यहाँ पर लकी नंबर 11 मैंने पहले ही बताया, 11 11 नंबर के दो कार्ड्स हैं जो कि लकी है। 4 नंबर आपके लिए लकी है, साथ ही साथ यहाँ पर 8 नंबर आपके लिए लकी है, 10 नंबर, 7 नंबर, 2 नंबर आपके लिए लकी है और 12 नंबर आपके लिए लकी है और 14 नंबर भी आपके लिए लकी है। राशि की बात करते हैं, एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि, उसके बाद है कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि, आ, उसमें उसके बाद यहाँ पर है जो राशि जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि और कुंभ राशि यहाँ पर आई हुई है। ये कुछ राशियां यहाँ पर मुझे दिखाई देती हैं जिसमें कि पाइसेस यानी कि मीन राशि बहुत ही स्ट्रांग है, एरीज यानी कि मेष राशि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांगली मुझे दिखाई देती है। चलिए कुछ current feelings देखते हैं आज आपके पर्सन के कि वो क्या सोच रहे हैं आज आपके बारे में, या कौन सी आपकी बातें हैं जो कि आ, उनको याद आती है, या ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि आपको नहीं कह सकते लेकिन उनके दिल में है, वो देखने की कोशिश करेंगे। तो प्लीज़ अपने पार्टनर को ज़रूर याद कीजिए, 3 से 7 बार उनका नाम लेकर उनका चेहरा भी याद कीजिए ताकि उनकी एनर्जी कनेक्ट हो सके। एंजल्स मुझे प्लीज़ हेल्प करें, एंजल्स एंड डिवाइन मुझे प्लीज़ हेल्प करें।
मुझे बताएं जितने भी व्यूअर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं, उनके पर्सन क्या सोच रहे हैं, current feelings में क्या सोच रहे हैं, क्या फील करते हैं मेरे व्यूअर्स के बारे में वो, या ऐसी कौन सी बातें हैं जो वो बताना चाहते हैं। अनकंडीशनल लव, डिवाइन लव, देखा मैंने कहा था कि ये डिवाइन कनेक्शन हो सकता है, ये भी फील करने लगे आपके पर्सन अभी कि आप एक डिवाइन कनेक्शन हो दोनों और कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़े हुए हो। जन्मों जन्मों का रिश्ता है ये, इतनी आसानी से नहीं टूटेगा। भले अभी आपकी शादी किसी और के साथ हो चुकी है, उनकी शादी किसी और के साथ हो चुकी है, लेकिन प्यार गहरा यहाँ पर बहुत है। जिंदगी के किसी भी मोड़ पर आप मिले हैं, लेकिन क्योंकि ये डिवाइन कनेक्शन है, ये आपको खोना नहीं चाहते, ये आपके साथ ही आगे बढ़ना चाहते हैं। चाहे रिश्ता किसी भी टाइप का हो, ये आपको कहना चाहते हैं ना कि वो आपका साथ नहीं छोड़ेंगे या फिर आपसे मोहब्बत करते हैं और वो आपको भुला नहीं सकते। Deceit, your cheating is not mistake, it is choice. हो सकता है कि उन्होंने आपके ऊपर शक किया है कि आप उनको चीट करते हैं, तो ये आपको कहना चाहते हैं कि अगर तुमने किसी और के साथ रिश्ता रखा है, क्योंकि हो सकता है कि वो मैरिड हैं और आपको लगा कि उनके साथ आपका फ्यूचर नहीं है, तो आपने किसी और को डेट किया हो, लेकिन फिर भी आप उनको नहीं बुला पा रहे, तो वो कहना चाहते हैं कि तुमने अगर मुझे चीट किया है तो वो कहीं ना कहीं तुम्हारा चॉइस है, वो मिस्टेक नहीं है, तुम्हारा चॉइस है। मतलब तुमने सोच समझ कर ही कदम उठाया होगा, या किसी और के साथ आप अगर रिश्ते में गए हैं तो ये चीज़ कहीं ना कहीं उनको हर्ट कर रही है। यहाँ पर fortunate, I am the luckiest person, thank you for coming in my life, यानी कि पर्सन कहना चाहते हैं कि वो बहुत लकी है कि आप जैसे पार्टनर या आप जैसे पर्सन उनके ज़िंदगी में आए और उनको प्यार दिया है। वो अपने आप को बहुत ज़्यादा लकी कहते हैं आपके वजह से, क्योंकि आपके जैसा हो सकता है कि प्यार उनको अभी तक किसी ने नहीं किया है और यही बात हो सकती है जो कि आपकी तरफ उनको लेकर आ रही है। स्ट्रॉन्ग मुझे यहाँ पर फीलिंग्स पर्सन की फिर से ये कार्ड्स के थ्रू भी दिखाई देती हैं कि वो नहीं कह पाते आपको, हो सकता है क्योंकि एम्परर का कार्ड है, थोड़ा सा ईगो एटीट्यूड हो सकता है, या सभी बातें आपको बताना नहीं चाहते, थोड़ी बातें हिडन सीक्रेट्स भी हो सकती हैं पर्सन के दिल में जो कि बहुत टाइम से हैं, आपको बताएंगे करके, लेकिन नहीं बता सके। तो ये फॉर्चुनेट कहते हैं कहीं ना कहीं इमोशंस हैं, फीलिंग्स हैं इस पर्सन की अभी भी आपके लिए, और वो ख़त्म नहीं होंगी। कम एक्सप्रेसिव लगते हैं पर्सन। मेक प्रॉमिस, यानी कि पर्सन कहना चाहते हैं ना कि वादा करो कि तुम मूव ऑन नहीं करोगे, मेरे आने तक मेरा इंतज़ार करोगे या मेरी राह देखोगे, मैं, मैं तुमसे प्यार करता हूँ या करती हूँ। अभी मेरी ऐसी सिचुएशन है जहाँ पर तुमसे मुझे दूर रहना पड़ा या दूर जाना पड़ा। इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता या नहीं करती, करती तो हूँ, लेकिन हो सकता है कि ऐसा सिचुएशन है मेरे साथ या ऐसा मुझे आ, करना पड़ा है, तुमसे डिस्टेंस रखना पड़ा है, तो थोड़ा सा मेरा वेट करो। इम्पेशंस, ये पर्सन भी, ये पार्टनर भी ऐसा आपको कहना चाहते हैं कि वो भी उतने ही उतावले हैं जितने कि आप, आपके बिना नहीं सोच सकते जीने के बारे में, आगे बढ़ने के बारे में। तो ये कहीं ना कहीं यही है, मुझे लगता है कि स्ट्रॉन्ग इमोशंस, स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट दोनों तरफ से तो है, आ, प्यार की फीलिंग्स दोनों तरफ से है, लेकिन कुछ ना कुछ किस टाइप का रिश्ता आप दोनों का है वो प्लीज़ मुझे बताएं। हो सकता है कि दोनों मैरिड हैं, हो सकता है एक मैरिड एक सिंगल हो सकता है, डिवोर्स ही हो सकता है, क्योंकि सबकी एनर्जी यहाँ पर आती है। लेकिन इस रिश्ते में बहुत ही ज़्यादा उतार चढ़ाव मुझे दिखाई देते हैं, जो कि ख़त्म करना चाहते हैं person. Toxicity, quit play playing mind games with me, यानी कि पर्सन कहना चाहते हैं कि हो सकता है कि आपके कुछ बर्ताव इस पर्सन को थोड़ा सा आ, खटक गया है या बुरा लगा है। हो सकता है कि कुछ ऐसी बातें आपकी खटक गई है पर्सन को और आपके ऊपर शक किया था इस पर्सन ने, तो ये कहीं ना कहीं दूर करना चाहिए, क्लैरिटी एक दूसरे को देना चाहिए अगर आप लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं। क्योंकि जब आप एक दूसरे के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारने के बारे में सोचते हैं तो क्लैरिटी होना चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। आपको आप भी कुछ छुपा नहीं सकते या आपके पार्टनर आपसे कुछ भी बातें छुपा नहीं सकते, ऐसा मुझे लगता है। तो ये कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि कुछ गलतफहमियां हैं आप दोनों के बीच जो आपको दूर करनी चाहिए। और कहीं ना कहीं ऐसा मुझे लगता है कि इम्पेशंस आपको नहीं रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर वो ही कहते हैं कि life is too short to wait, dying to meet you, यानी कि वो बेसब्री से इंतज़ार कर भी रहे हैं, आना भी चाहते हैं, लेकिन कुछ क्लैरिटी भी उनको चाहिए, ऐसा भी मुझे यहाँ पर नज़र आता है। जैसे कि हो सकता है ना कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ कार्ड्स हम लेंगे, चार पांच कार्ड्स और एंड अप करेंगे। यहाँ पर विश है, उनकी ख्वाहिश है आपके साथ आगे बढ़ने का और आपके साथ वो एज अ लाइफ पार्टनर देखते हैं। यहाँ पर रिग्रेट भी है कि वो शायद सॉरी भी कहना चाहते हैं कि गुस्से में आकर कुछ कहा है आपको या दिल तोड़ा आपका, तो वो सॉरी कहना चाहते हैं। किसी और के साथ मत जाना, या आपका अगर पास्ट है तो उसे भुलाकर एक नई शुरुआत करो, ऐसा वो करना कहना चाहते हैं। अगर तुमने मुझे चुना है तो वो कहना चाहते हैं कि मेरे साथ ही आगे बढ़ो, फिर से वो पास्ट में मत जाओ या पास्ट में फिर से अट, अटको मत, यानी कि मुझे मत धोखा देना, सही चुनो जो तुमको लगता है। Loyalty, don't try to be perfect, it's just true, यानी कि लॉयल भी रहना है एक दूसरे के, क्योंकि रिश्ता अगर है ना शादी का तो उसमें लॉयल्टी बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं। क्योंकि आप अगर ट्रस्ट इश्यूज अगर आपको रहेंगे तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है आगे आ, शादी के बाद या शादी करते वक्त आपको अगर ट्रस्ट ही नहीं है पार्टनर के ऊपर, आपको शक है, शक के टाइप के इंसान अगर आप हैं तो ये कुछ सही नहीं है। तो वो कहना चाहते कि मेरे मैं तुमसे लॉयल हूँ, वैसे तुम भी मुझसे लॉयल रहो। ऐसा नहीं है कि शक करना एक दूसरे के ऊपर कि किसके साथ गई थी, कहाँ पर थे, फ़ोन नहीं उठाया तो क्यों नहीं उठाया, ऐसे सब सवाल करने से क्या होता है, आप उस पर्सन के ऊपर शक कर रहे हैं। शक बहुत बड़ी जो बीमारी है ना, उसे हटाना बहुत ज़रूरी है अगर आप खुशी से आगे बढ़ना चाहते हैं इस रिश्ते में। तो, तो आज के रीडिंग में इतना ही। अगर रीडिंग आपके साथ रेजोनेट किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.